स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिप अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे नमस्ते मित्रों आप शो गुजराती मा आत्मकथा स्वरूप नो अभ्यास करी रहा शो अने केटिक गुजराती नी गणना पात्र आत्मकथाओ नो पन अभ्यास करी रहा शो यह अभ्यास ना भाग रुपे आपने आजे वदुएक आत्मकथा नामे मनिलाल नभुबाई द्विये दिनू आत्मवृतान्त यहना विशे थोड़ी वातों समझवानो प्रहेत्न करवानों शे मित्रो आबे बाबत्मा आपने तो एकली खबर पड़ी गई के आएक मनिलाल नभुबाई द्विये दिशे अन्ने यहमने पोताना जीवन नी अगत्यनी घटनाओ वातों प्रसंगों ने वर्णावत जे व्रतान्त लख्यू शे ते यहमनों आत्मव्रतान्त छे सामाने रिते कोई पन व्यक्तिनों आत्मव्रतान यह बैत्र जुदा जुदा उद्देशों थी लखातों हई शे सित्वीने पहलो उद्देश तो आत्मव्रक्षणणव्र जात अपासन जात मुल्यांकरन होई शके विजो उद्धेश पोताना समय नी बधा प्रकार नी परिश्थित्यों ने समझावानों पण होई शके। एक उद्धेश पोताना जे कई अनुभव हो शें पोताना जीवन माथी जानवा मापवा जेवुशें ते समावालाने यथार्थ रिते कामे लागे। यहने मायक दर्शन मली रहे ते वो पन होई शके। मनिलाल नभववाई ना आत्म रुटांत मा आत्रण करता एक चौथीज वाद छे। अन्य ए वाद छे पोताना जीवननी केटिक स्पस्टताओ करवानी। पोताने थाएला अन्यायोनी केटिक फरियादो करवानी। पोताने उपर लागेला आरोपोनू केटलुक जस्टिफिकेशन आपवानी। आएक बहु मुटा प्रकांड पंडित हता। ज्ञान साधना एमना जीवननो एक निष्ट एवो यगन हतो। आवडा मुटा पंडितने फरियाद करवानू। पोतानी जात मातेला खुलासाओ आपपानू। आवडा मुटा पंडितने पोताना समयनी और पोतानी जे कई परिस्थिती होँछे। ये परिस्थिती वच्चे केविरी ते काम करी रहा छे। एनि इस पस्तिता करवानी एविते कही जरूर्यात उभी थाई हसे। ये आजे आपने विचारवू पड़े ओमुद्दो छे। स्वभाविक छे। ए वाट आपड़े ए आत्मरूतान्त मा थी पसार थाई है तरत खबर पड़े। पर समझवानी बात ए छे। के ए आत्मरूतान्त मा आउती विविद विगतों विविद प्रसंगों विविद व्यक्तियों ना संदर्भों। के बदानी पच्वाड मनिलाले पोताना जीवन मा जेके आकलन करिऊ। मनिलाले पोताना जीवन मा जेके मेल विविऊ। एनू एक ततस्ट मुल्यांकन आपणे जाते ए वांत्ता वांत्ता बिट्विन द लाइन समझवों पड़े। और मारे एतला महरे केहवानू थाई छेके मनिलालने मनिलालानी जीवन घत्त नावने अन्ने मनिलालना आँ आत्मुरतानने समुद्ता पहला आपने एक कया संजगोंंon, एक कया समयं井ंon, एक कया स्थळं, एक कया समाजंग मा लखायू हतु। ये संदर्व न जो आपने जानियें तो आपने कदाच मनिलाल ने सारा नर्शा नी बाबत माँ सरस निरस नी बाबत माँ आपने कदाच बराबर न समझी शक्यें यहुपन बने मनिलाल नर्याद ना नागर नर्याद ना प्रकांड पंडित मनिलाल नो समय गुजरात माटे ने गुजराती सहित्य माटे पंडित युग नो समय शाक्षर युग नर्याद एक गुजरात नी शाक्षर भुमी अखा गुजरात मां जो कोई साक्षर भूमी सब्द बोले तो गुजरात ना आटला मुटा सहरो से एमा थी कोई नहीं अने मध्यम कक्षानों नडियाद अच केम याद आवे सामाटे नडियाद ने साक्षर भूमी थी नवाजवा मां अवियु हसे नडियाद वासियो गवरो अनुभवे क्या याँ एक करता अनेक लेखको सर्जको कभियो थाई गया ए तो वजारे सर्जको थाई गया होए यवा तो आपना गणा मोटा सहरो से एक समय मां एक साथे अनेक सर्जय को थाई गया इतले तो एवाद आखलापन आपी जोड़े सुरो अतने भावनगर थी माड़ी अने उत्तर गुजरातना के इतला हिसाईर होना शे ये बदानी वच्चे साक्षर भूमी तरीके नडियादच कें तो मित्र वाज जाने एम छे के मध्यकाल थी अरवाचिन काल इले के अडार सो पचास आसपास जारे गुजराती सहीत्य आव्यू त्यारे ए सुधारक यूग गणायो संसार सुधारो ए आ यूग नी एक बहु मोती महत्वा कांक्षिय भी विचारशनी हती अंग्रे जो आपने त्या गुजरातमा अडार्सो अडार्मा स्थीर थाया ए पचि अंग्रे जोने मार्गे आवे ली अंग्रे जी अंग्रे जोने मार्गे आवे ली ए संस्कृती अं आ बधानो इतलो बदो प्रभाव आपने त्यां पड़ेओ के एने कारणे आपनु पोतानु जे हतु यह हांसियामा धके लावा माड़ियो और आम थवानु खरू कारण पन हतु के अपनों समाज अंग्रेजो और अंग्रेजी संस्कृति में परिचय में आयो ते पहला अंदिस्रद्धा और कूरिवाजों में इतलो बदो गड़ाडू बहतो के जेवू आ समाज ना युवा वरगे आ कशुक नव जोयू आ कोई नवो प्रभाह जोयू पोताना कूरिवाजों अने पोताना रुडिगत जड मानस नी सामें अंग्रेजी संस्कृति आने अंग्रेजी साहित्यनों जे नवो प्रभाह जोयू यह तरत स्विकार्यों के जे पस्चिमनू छे तेज बदू उत्तम अने आपनू छे ते बदू नकामू पस्चिमनू छे तेज साहित्यों इतले सुधारों तो ठीक छे पना अभ्यास्यों यह कयो कि आ सुधारानू वावा जोडू शे शुधाराना आ वावाजुडा सामे जे आपनू पोटानू छे आपनी संस्कृति छे आपना जे उत्तम उत्तम रिवाजो छे संस्कारों छे तेपर टकवा जुई ।े सुधारानू एपिक सेंटर इसुधारानू मुख्य केंद्र गुजरातमा शुरत हतु। नर्मद, दुर्गाराम जी नी एक आखी मंड़ी हती कि जने आ सुधारों चलावे। ये सुधारा आए आपना जे कुधाराओ हता एनी सामे जे बंड पोकारी। येमा आपनी साची संस्कृतिनु धोवान थवा माड़ी। परिणाम ए अभिय। कि अड़ार्शो पचास पथी सरू थेली आ सुधारा ने कुधारा वाली लड़त अड़ार्शो इन्सी पंच्यासी पची स्थीर थवा माड़ी। तारण युनिवसिटी सिक्षण माथि जे नातको अनुस्नातको बहर पड़या। येने बहु सम्यक्रिते, बहु ततश्टता पुर्वक, बन्ने संस्कृती ना उत्तम उत्तम नियम हो छे येनों अभ्यास कर्यों, और बन्ने संस्कृती माथी जे सारू छे येने स्विकारवानी तयारी बतावी. तो सुधारानी सामे आपणू जे कई छे तेनू पां रक्षण कर्वू, ये संरक्षण निती अडार सो पंच्यासी पछी सरू थाई, अने जेम सुधारानू मुख्यकेंदर सुरत बन्यू, येम स्वधर्म, स्वशंस्कृती, स्वभासा, संस्कृत भासा, आब दानू संरक् प्रण माते नू मुख्यकेंदर नडियाद बन्यू, अने नडियाद इटला माते बन्यू, के नडियाद माँ एक एकज समय मनग सुख राम, सूर्य राम, त्रिपाथी, गोरदन राम, मादव राम, त्रिपाथी zwei संकरू लाश राम, कंथारिया, जविरिलाल यागनिक्, द बुत्तम पंदीटो वेड शास्त्र संस्क्रूत अने संस्कृती ना प्रकांड अभ्यासियो यह मैं आ साउरक्षण निती अपनावि अने आरिते सुरत ए गुरातनु सुधार खेंदर अने नटियाद ए गुरातनु साउरक्षणा माधे केंद्र बनिव और नडियाद साक्षर भूमी पन बनिव और साक्षर भूमी गोर्धन राम ट्रिपाथी और मनिलाल नभो भाई जिवा जे और बारा संकर कंथार्या जिवा केट केटला उत्तम सर्जको आपया आसाक्षर भूमी मा गोर्धन रामे समन्वई कारी यह अभिगम आपती सरस्वती चंद्र नवल कथा आपती वक्ते लख्यू के मारे आ त्रणेव प्रवाह पुर्वनो पस्चिम नो अने अर्वाचिन पुर्वनो आ त्रणेव नो प्रवाह कोई उपदेश नी रिते नी पर वार्तारस नी रिते मारा प्रिय वाचक ने मारे प्यूडा हुँँ छे उपदेश रस भेळो वार्तारस भेळो उपदेश रस हुँँ पाई दों एवी नेम यह मने सरस्वती चंद्र नवल कथा माँ दाखे आ समय हतो मनिलालनो आ सांस्कृतिक कैंद्र हतो नडियात अने एमा अपने मनिलाल नवुवः द्वेदी जिवा प्रकांद पंडित मर्या आपन्डिते आपने प्राण विनिमै थी माडी, सिद्धांत सार् थी माडीने, कांता जिवा नातक थी माडीने, विदांति अने सुफी इजम वाली घजलो थी माडीने पंडित युगना चिंतनात्मग गध्यनी एक नवी फोरम आपी छे आहिवा मनेलाल नभुभई एक एवा पंडित छे के जैने संस्कृत अने गुजराती ने साथे राखी ने केट-केतला अभ्यास हो केट-केतला अनुवादो आपड़ने आप्यास हे यहमनों आयुष्या तो घणू टोकू हतो पनड़ जीवन टुकू यहनू जीवनकारिय पन टुकू यह गणित मनेलाले खोटू पाड़िऊ चालीस वर्ष नी तोकी जिन्दगी मां यहमने अनेको नी लांबी जिन्दगी जे कई करी शके तेना थी पन वदारे सहीत्य ने संस्कृति ने सेवा करी जानी छे मनिलाल नवो भाईये जीवनना अन्तिम वर्षो मां जे के ही सर्जन करी हुँ एनी सुची जोईये तो आपने ख्याल आवे के छिल्ला बे वर्ष मां पन यहमने सर्जन मां पाची पानी करी नथी यहमने सर्जन मां कदी अंतिम वर्ष लगी कदी ओठ आवी न थी यहमने नडियादू प्रांत मॉंबई भाउनगर वडोद्रा केतला स्थळे नोकरी करी यह किरवनी निरिक्षक पन हाता अने यह नोकरी यह दरिमान यहमने जादभात ना अनुभव पन थाया हाता यह यहमने पोता ना आत्म वृथांत मा आपयो शे पण मित्रो दुरुभाग यह मनिलालनू आत्म वृतांत इतले जाने जातिय वास्नानो मनिलाले करेलो एकरार मनिलालनू आत्म उर्तांत इतले मात्र प्रेमनी अभिलाशा अने प्रेमनी वातो मनिलालनू आत्म उर्तांत इतले एमने पोते करेला व्यभी चारोनू छाप्रे चडीने करेलू बयान आ आत्मकथा माठे आवी एक मरियादित गेर समझ प्रवर्ते छे ए आपने आजे दूर करवानी छे मनिलालनु आत्मरुटांत एले महत्र आज नहीं पर मनिलालनु आत्मरुटांत एले ए समयना गुजिरात नो सामाजिक सांस्कृतिक इवन राजकिय पन खरो एक दस्तावेजी करान वालो बहु मोटो सामगिली नो स्त्रोत आपनी पासे पड़े ओ छे कम नसिबे आत्मरुटांत मनिलालना गया पची इसी निव वर्ष पची आपने मड़े छे सुकाम मनिलालना आत्मरुटांत माटे आवी गह समझो प्रवर्ते छे शुकाम ए लखाया पचि एसी निव वर्ष सुधी पड़ी रही हती, शुकाम ए ज्यारे एक खुणामा धकेलाई गई हती, त्यारे एने प्रसिद्ध करवा माटे ए समयीना साक्षरों ने उहापो चलवर मानवी पड़ी हती, आब दानों विचार पन आपड़े करवो जुए तोज आपड़े आ आत्म कथाने सरस्त्र विते समझी सकिए, हवे पसी आपड़े आ विचार पर आगरवदीशू, त्याइक यू मित्र आपड़े मनिलाल ना आत्म रुतांत्यने समझवानों प्रहेत्न करी रहा आशिये अत्म उप्रतान एक ललितेतर सहित्य स्वरूप से एक स्वभावी क्रितेज इनवल कथा नाट कविता जिवा जी अपना ललित स्वरूपो से एक लोग प्रिय न होयी ये आत्म कथा इतियास पढ़ न थे नवल कथाई न थे एक व्यक्तिनु वृतांत ते आत्म कथा और आखा समुहुनु वृतांत ते इतियास अवे जो ये व्यक्तिनु वृतांत साव निरस्रिते लखाई गयु होई तो इतियास बनी जाए ये व्यक्तिनु वृतांत कल्पनाना अनेक रंगों भेर्वी ने लखाई जाए तो ये नवल कथा बनी जाए आत्म कथा कारे आ बन्योंनी वच्चे संतुलन जाळावता जाळावता पोतानी जे सत्यवात छे एने निरस्रित बनाया वगर रजु करवानी छे गुजराती आत्म कथा मां सिर्मोर समी घांदीजीनी आत्म कथा आ मांटे नू उत्तम उदाहरां शे पोते जात परिक्षण मांटे सत्यनी तपास मांटे जे कई प्रयोगों करे छे अनि इप्रयोगों करवा माटे अनि इप्रयोगों करता करता हमने जे कै वेठियूं जे कै मेल्मियूं जे के इस खलनो हता आनों सामनों करे आ बदु इमने निर्भिक एन छता इतलि शरस रिते प्रजा समक्ष मुक्यूं कि आजे इं मात्र गुजरात नी नहीं मात्र भारत नी नहीं पन विश्वबर नी आत्मकथाओं मां सन्मानिय स्थाने छे मित्र गुजराती आत्मकथाक्षेत्रे गांधी जी पछी पोता ना जीवन नास खलनोंने निर्भीक रिते कबुलात करवा माते नी भूमिक आये थी जो कोई तपाशनी करवानी थाए तो ए गांधी जी नी जुडा जोड अत्वा गांधी जी पछी तरत अपने मनिलालनी आत्मकथाओं ने मुक्वी पड़े मनिलालनी आत्मकथाओं आम तो इतिहास पड़न थी नवल कथाओं पड़न थी पर एना जीवननी संगर्ष्मई कथाओं इतला सरस संकलन थी एक प्रसंग थी बिजा प्रसंग ने नई साधो नई रेन नी जेम अस्खलित गध्य थी आमने मुकियापी से के जोता आपने जाने के आपने कोई ललीत स्वरूप ललीत गध्य माँची रहा हिए तेवो अनुबाव थाए मनिलाल आम तो पोता नी संस्क्रूद पदावली माटे जानिता जानिता जी नहीं पर जे पंडितो नथी इन माटे तो कुख्याथ इवा लोकों माटे तो कुख्याथ प्रियम्वदा ने सुदर्शन जिवा इमने सामाई को चलाया इम इमनी भाषा वाँची अने पत्रों हाउ था क्यों तमारी भाषा अमने समझाती नथी सरल भाषा मा लखो नर्या संस्क्रूत तत्सम सब्दोना आग्रही मनिलाले जैरे आत्मकथा लखवानी सरू करी त्यारे एक जुदाज प्रकारनु गद्य आपड़ने आपियों मनिलालना निबंदोनु गद्य मनिलालना सामाईकोनु गद्य मनिलालना सिध्धांत सार जिवा चिंतनात्मक ग्रंथोनु गद्य और मनिलालना आत्मरुतांत नु गद्य आ चार भूमिक आये थी आपने मनिलालना गद्य सर्जनों नी तपास करवी पड़े तेम छे, आ चारेव दिशामा मनिलाले गद्यना जरूरी एवा प्रयोगों अने उपयोगों कर्या छे सामानिय रिते, पंडित युगना गद्यमा आपड़ने जे संस्कूरूत पदावलियो, संकूल वाक्यों, लाबा-लाबा वाक्यों जिवा मले एना करता जाने वाच्चीतिया भासा मां सरल रिते कोई सामान्य मानस लगतो होई ए रिते तेमने आ आत्म कथा नू गद्या प्रयोगों छे अडार सो पचास पची मध्यकार नी मरियादाओने छोडिने जेरे अरिवाचिक कार आगर वध्यो त्यारे सुधारक युगमा अंग्रेजी साहित्या ने अंग्रेजी संस्कूरूत ने मारगे गुजराति मां गद्या रूपो खेडाया आपने पहलू नाटक मल्यो सुधारक युगमा आपने पहलो निवन्द सुधारक युगमा आपने पहली नवल कथा सुधारक युगमा आपने विवेचन सास्त्र नी शरू आत्म सुधारक युगमा ये रिथे आपने पहली आत्म कथा आपन सुधारक युगमा अने एपन सुधाराना सेनानी इवा नर्मद द्वारा अडार्शो चांशाट मां मारी हकीकत नामे जो के नर्मद ना पुरोगामी सुधारक दुर्गारा मेता जिये मारी हकीकत पहले पहला पुता नी रोजनी स्री आपी हती पन ए आत्मकथा स्वरूप नी न होवा थी कालकर में पहली होवा छता गुजराती साहित्यानी प्रथम आत्मकथा तरीके नर्मद नी मारी हकीकत अडार्शो चांशाट मां आपणने मली तेज नोधाय लीज़ अडार्शो चांशाट मां मारी हकीकत लखनार नर्मद ज्यारे अडार्शो च्यांशी मां मरण पथा रिये हता अंतिम माद गिये हता त्यारे अठ्याविस वर्षना तरूं प्रफेसर युवान प्रफेसर मनिलाल नर्मद ने सूरत मां एमना घेर मलवा गया हता अने त्यारे नर्मद कईू हतू कि आ संस्कार रक्षन ना कार्यनी तमे जे उमलका भेर उजवनी करी छे मारा संस्कार रक्षन ना कार्यने तमे जे उपाड़ी लिधू छे ए जोता मने लागे छे के तमे ज मारा साचा उत्तराधिकारी छो आरिते नर्मद थी सुधारक युग नू हस्ताक्षन नू मनिलाल मा ठाई छे अने त्यांच पंडित युग नी सरुवाद ठाई छे अडार्सो ने सित्यासी नू वर्ष गुजराती साहित्यमा बाउज महत्वन वर्ष छे आपनी पहली नवी पंडित युगीन कविता कुसूम माला नर्सी राउद्वारा आपने अडार्सो सित्यासी मा माले छे अने मनिलालनू आत्मरुतांत लखाव उपन अडार्सो सित्यासी माज नर्याद मुका में सरुव थाई छे मनिलाले मुंबाई थी आत्मरुतांत लखावानी सरुवात नो विचार करे हतो पन एनी सरुवात नडियाद माज करी अने चार महिना जितला समय गाळामा फेबरुवारी थी मे के जून सुधी मा एकी बैठके यमना जिवन ना पहला अठ्यावी स्वर्ष नो चितार सलंग लख्यो शे मले नालनी आत्म कथानो आ पुर्वार्थ आत्म वृतांत नो आ पुर्वापाग यमने पुताना वृतांत मा 31 जुलाई अडार्शो तानूम जे नोध करी शे ये वाँच वाजिवी शे प्रकास अने तिमीर, सुख अने दूख, आनन्द अने कलेश, संसार्णिया वधी विरोधी वृत्यो नू कोईक विलक्षन मिश्राण छे आ जिवन प्रती आखा मिश्राण ना प्रत्यक रंग नो पुरो कस जाने आ सरेर उपर बतावो यो भावी नो निश्चै न होल मनिलालनो जिवन आर्थमा अनेक संगर्षो थी भरेलू हतू यह मने जिवनमा जितला मित्रो जोया छे इतला जि दुस्मनों सामनों करे उशे इस्वर ना अदभूत सर्जन समा आजे मान भी छे इने समझवानी घणी कूचियो घणी सामगरी मनिलालना आत्म उर्टांत मा थी आपणने माले शे माना समात्र तेज अने अन्धार नो क्यों पुत्रो शे ते आचार अने विचार दी रिते केवी बे जुदी जुदी भूमाएक भूमी काए काम करे शे एक तरफ एननो उजलो भाग जबगतो होई तो एज वेक्ती मा आपणने बीजी तरफ केटलो पशु भाग पण जो आहा माले शे संस्कृती अने विक्रुती नो क्यों एकत्र निवास मानस मात्र मां पढेलो शे एननो उत्तम उत्तम उदाहरन मनिलालनी आजीवन सामगरी शे जे मानस गुजरातमा एक मोटू धार्मिक अने संस्कृतिक आंधुलणन सुखानी हतो जेने संस्कृतना प्रकांद पंडित तरीके भारतियसंकृतिना चिन्तक तरीके भारतमा अने परदेशमा मोटी ख्याती मेलवी हती अने एकले सिकाज नiblा विश्वधर्म परिशदम भारतिय तत्वग्नान विशे वात करवानू आमंत्रण माली हतु। जाने पुता नो कोई अलग संप्रदाई नोतो स्थापयो औने छता एक बोलो अनुयाई वर्ग उभो करयो हतु। ये वा मानासना जीवनमा नैतिक अधह पतन अने ए संबंधी अनेक मरियादाओ पन की विरते आवी शके हैं। ये जो आपने समझू होए। तो मनिलालना आत्मरुतांतनों आपने सम्यक अभ्यास करवो पड़े। अधार्शो अठावन्थी अधार्शो अठाणुना मात्र 40 वर्षना टुका आयुष्यमा येमना जीवन उपर जीवन पथ उपर केवा परस्पर विरोधी येवा भातोनी मिलावनी आपने मली हती। ये आत्मरुतांतनों मुख्य अने एक मेव। येव। समझवा जेव। पासू छे। गुजराती साहित्य अने गुजराती संस्कृती आ बन्नेक्षित्रमा मनिलालनों कार्य अविस्मरणिय छे। येना चिंतनात्मक सर्जनों मा धर्म, राज्य, गुरूह, समाज, शिक्षान, सहित्य, येम जीवनना अनेक खंडोने आवरे लेती। ओगणिश्मी, सदिना, उत्तरार्धमा, प्रवर्ती, नविन, संस्कृती अने समग्र पस्चिम भारतनी संस्कृती नो इतियास आपने येना सर्जनों मा थी मलेशे। अपने तेहां घणा सर्ज को इवा थाई गया। जेमना जीवन मा साहित्य थी विशेश काई होतू नथी। इवा कि इतला है लेखको छे जेमना जीवन मा तेमनी साहित्य प्रवूती सिवाई बीजी महत्वनी बाबतों न होई के रस आपे भी बाबतों न होई। परतु नर्मद, मनिलाद, गोर्धन राम, कांत, कलापी, जीवा सर्जकों मा जीवन मा थी। लोकोने जिग्नाशा, रस, लोकोनो कुतुहल रस अने साथे साथे यमा थी कशुक शिखवा मले इवी केटली बाबतों मली रहे योँ जीवन आपनने आ सर्जकों मा थी मले शे अने तेमाना मनिलाज एक छे। नवाईनी वाद एछे। एनो खुलासों ए जन समाज ने आपी शके ए माथे यमने आ आत्मरुतान ते लख्यूं पन ए लख्या पछी नियू वर्ष पछी छेक उग्नीशों ने अग्नाशीमा आपनने पहली वकट ए प्राप्त थाय। तो आरी ते मनिलाज नू आत्मरुतान आपनने छेक अग्नेशीमा मले ए पहला मनिलालना जीवननी केटकेटली बाबतों मनिलालना जीवननी केवी केवी अधूरी अतकच्री अने साव खोती हो ए वी माहीतियों वेती थाय हती मली हती। दंत कथा जेवी वातो मनिलाल माटे प्रवत्ती हती। मनिलालना प्रेम प्रक्रणने चगावी चगावी ने एकदम अनैतिक रिते लोको चर्ची दया हता। आवडो मोटो प्रकांड पंडित अत्यांत दूरजन होई इवी पन एक छबी उभी थती हती। मनिलाल नी आ आत्मरुतांत ने मलता पहला मनिलाल माटे नी आ प्रकार नी चगावी ये वखतना सर्जकों मां भरे दुख अने ग्लानी नी लागनी पैदा करी हती। अने ये सर्जकों मनिलाल नी आत्म कथा संपूर्ण प्रसिद थवीज जोई है ये वो एक उभापो शरू करेओ। ये उभापो ना अग्राणी हता अंबालाल बालकृष्ण पुराणी ही। कव्मुदी अने वसंत जेवा सामाईकों मन येनी इतली चर्चा आवी इतला बदा चर्चा पत्रों आव्या। अने ये प्रगल मागनी उठी के छेवते ये आत्मरुतांत धिमे धिमे प्रसिद करू सरू थाय। आत्मरुतांत कौने प्रसिद करू आत्मरुतांत कौन प्रसिद नोतु करवा मागितू आत्मरुतांत क्या प्रसिद थाय। आत्मरुतांत क्या प्रसिद थाय। आत्मरुतांत के विरिते प्रसिद थाय। अने केटलू प्रसिद थाय। एनी वातों हवे पछीना मुद्धामा आपने समझवानी छें तो मीत्रों हवे आपने मनिलाल ना आत्मवृत्रान तरफ आगरवधी है मनिलाले आपने आगर कयो तेम अडार्शोंने सित्यासी मा जीवनना अठ्याविसमा वर्षे वास्तविक वात सहजमा द्रष्टी कोजर थाय इवो एवाल लखवानी सरुवात करे अने पोताना जीवनना छेल्ला त्रण वर्षों इलेके अडार्शोंने पंचाणू थी अडार्शोंने अठ्ठाणू ना वर्षों सिवाईनों जन्मती माडीने अडार्शों पंचाणू सुधीनों कुल साड़त्रिस्वर्ष्ण जीवन वृतांत यहमने आ आत्मकथा माँ आपिवुशे यहमने जयरे अडार्शोंने सित्यासी माँ आत्मकथा लखी अने ए पशी जयरे जयरे मुटा मुटा प्रसंको बने त्यारे छुतक नदो यहमां लगता जऊ उमेरता जऊ नक्की करि त्यारे हमने खबर हती के मारे जीवते जीवत आ आत्मकथा प्रसीद थवानी नथी हमने आत्मकथा आन्दसंकर द्रू ने स्वांपी हती अने आन्दसंकर द्रू इतला बदा अभिजात्य नागरी संस्कृती अने संस्कार वाला व्यक्ती हता के मनिलाल नी आत्मरुतांत मा आउती वीगतो प्रसीद थाए ये रूचिकर लागियो नहीं तेथी आत्मकथा आत्मरुतांत आनंदसंकर वाई जुड़े धबू राई करू पन आपने आगर कयू तेम के यमना जीवन विशेनी ये भी खरी खोटी वातो वहती थवा माडी के छेवटे ये समयना लेखको ये भेगा मलीने आ दस्तावीजी मुल्य धरावता चरित्र ने प्रकासित करवा माटे मोटो उवापो सरु करे ये चलवलना सुकानी अंबालाल बालकृष्ण पुराणी है था ये मने आननसंकर द्रू ने ये आत्मकथा छापवा माटे मजबूर करेया अने छेवते आननसंकर वईये पोताना वसंत सामाईक माँ छुटा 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 हपते मने लालनी आत्मकथा प्रगट करवानू शरु करेया परन्तु ये छौ हपता माँ पन मने लालनी आत्मकथाना एक्यासी पाना अच यले के हमना जीवन नो अडार्शो ने पंच्यासी सुधी नो समय गालोज प्रसिद्ध थयो पंच्यासी थी पंचानू सुधी ना 10 वर्ष्णी 9 प्रसिद्ध न थयो वलि ये जेकर भाग प्रसिद्ध थयो ये पर आने शन्करवाई वाच्चे संपादीत करता करता कृता कितलिक वस्तो ओ एडिट करता करता कितलोग भाग अंदर थी उडारी देने प्रसिद्ध करता हा था आम छता पहली वकत मनिलाल ना जिवन विशे नी कितलिक एवी विगतो मनिलाना सब्दों मा बाहर आवी जना थी एमना विशे प्रवट थी गनी गेर समझो दूर थे आनन संकर भाईये आत्मरुतांत ना आउसो वसंत मा प्रगट करवा माड़या ये पहला अंबालाल बालकृष्ण पुराणिये कौमुदी त्रैमाचिक मा ओगणिश्दो छत्रीष्ण अंको मा मनिलाल चरित्र नी सामगरी ये विशयक लेख माला सरू करी दिदी हते और ने ये लेखो मा मनिलालना कुटोंब जिवन विद्यार्थी जिवन वित्रो संबंदी अनेक विगतों आप्वा मारी हती आप दू अमबालाल पूराणी नरियाद फरीने भाव नगर फरीने मनिलाल ना कुटुम्बी जनों नो संपर्क करीने मनिलाल ना भाई माधवलाल नो संपर्क करीने अमना घरमाति के लिक विगतो मेरवी ने प्रसिद करी हतो 15-70 वर्ष तुदी पेलो आत्मरुतांत मिलावाना प्रहेत्नों करिया पण अम्बालाल ने आत्मरुतांत मिलावामा सफ़ता मली न हती 151 मां एमने मन द्वियादी नू जिवन चरित्र नामे पुस्तक मां प्रगट करियो हतु अन्य आ पुस्तक मां मनिलाल ना अंतीम त्रण वर्षों नी रस्तप्रद विगतो प्राप्त थाई शे जे मनिलाल ना पोता ना आत्मरुतांत मां प्रहेत्नों मलती न थी गणुखरू आ विगतो अंबालाल पुराणिये नडियाद मां मनिलाल ना एक युवान अत्वातो बाल किशोर दोस्त ए कवी चित्रकार फुल्चंद सह पासे थी मिलवी थे तो मनिलाल ना आत्मवृतांत अने उप्रांत मां अंबालाल पुराणिये नू मन द्वेदी नू जिवन चरित्र आ बन्नेव कृतियों नू आपने अभ्यास करवो पड़े अंबालाल पुराणिये कवमुदी त्रहिमासिक मां मनिलाल ना जिवन विशयक लेख माला मनिलाल चरित्र सामगरी ये हेडिंग थी ये लेख माला सरु करी आ पहलो काम करियों मन द्वेदी नू जिवन चरित्र आ पुस्तक लख्यों ये उप्राण त्रीजुपनेक महत्वनू काम अंबालाल पुराणिये करियों अने ते सूरत न अडाजन न रहवासी नर्भे राम प्राण संकर नी पत्नी मनि ये मनिलाल उपर लखेला पत्रों नू संपादत अ नर्भिराम प्राण संकर अने हमना पत्नी मनी आ बनने मनिलाल जारे मुंबई मा किरवनी खाता मा हता त्यारे त्यारे शिक्षक तरीके काम करता हता एम केवाई छे के आ मनी ना पत्रोय मनिलालना जीवन मा बहु मोतो भाग बजव्यों हतो आ प्रेम पत्रोय नू संपादन एमने कवमोदी त्रैमासिक मा उगिशो चत्रीस ना नवेंबर मा अग्यार पत्रोय हप्तावार पुराणी साहेबे प्रसिद्ध कर्या हता अम्बालाल पुराणीये प्रगट करेला मनिलालना आ जीवन संबंधी त्रनेव कामों आम तो घनेव से स्रद्ध्य हता पन अधूरा हता काणके हमने पिलू आत्मरुतांत मलिव नहतो पन मनिलालना जीवन विशे नी विश्त्रुत माहिती प्यल्दी वखत अपने अम्बालाल पुराणी ना आ त्रन कामों कावमुदी नी लेख माला उग्णिशुए कावनमा जीवन चरित्र पुष्तक अने कवमुदी मा एमना उपर लखायला प्रेम पत्रों नू संपातत अत्रन कामों मा थी अपने पहल्ली वखत मनिलालना जीवन नी रसुप्रद विगतो मलेश्य है मित्व मनिलाल नबो भाई जयेंतिनी उजवनी करी अने इन प्रियमाभाई होल मा उत्तम लाल ट्रिवेदिना प्रमुक पदे आनंद संकर जे मनिलाल नई केलवनी विचारों उपर जे लांबू भाशनाप्यु हतु मनिलाल विशे नी सामगरी रजु करतु आ त्रिजु महत्वनु दस्तावे जिकरान। 1904 ना अक्टोबर मां आनंद संकरे आपेलू व्याख्यान। जे वसंत मां प्रसीद्य थलू। मनिलाल नी जीवन सामगरी आपणे एक चोथा तबक के मलेशें। एमना कांत अने कलापी ना पत्र व्यवारों। दूरुद भाग ये मनिलाले कांत उपर लखेला पत्रों मलता न थी। परन्तु कांते लखेला पत्रों आपणे कांतनी पत्रधारा मांती मलाई चे। एज रिते कलापी नी पत्रधारा अने कलापी ना 144 पत्रों जिवा पुस्तकों मा थी आपने मनिलाल ना कलापी उपर लखायेला पत्रों पर मड़ेशें। मनिलाल ना पक्स लईने कांते खुद रमन भाई निलकंठ ने मनिलाल ना अध्वैत सिद्धान्त नो स्विकार करवानो आग्रह करयो हतो। मरुतांत थी विशेश यवी मनिलाल ने जीवन सामगरी अपने आ चोथा क्रमे कांत अने कलापी ना पत्रों माथी मड़ेशें। पांचमों मुद्धु मुंबई ना सत्यवक्ता सामाईक नो छे। आ सत्यवक्ता सामाईक ने भी योजना हती के दर वर्षे पुता ना वाचकों ने एक पुस्तक बेटा पे। अने ना मालिक नामे केशवलाल हरी विठल दासे अडार्शों ने नेव्यासी मा गुर्जर हिंदू अग्रेसर मंड़ी नी चित्रा वली ये नामे पुस्तक तैयार कराविय। येमा चोशठ जितला गुजराती महानो भावो ना चरीत्रो फोटा साते प्रसीद्ध थया अने येमा चोपन मा क्रमे मनिलाल नो चार पान नो तूको जीवन सामगरी नो सार येमना सुन्दर फोटा साते प्रसीद्ध थयो। कालक्र में मनिलार विशे लखायेला लखाणों मां आ सत्य वक्ता नो पुष्टक ये प्रथम स्थान पामेशें। अडार्षो ने चन्नु मां अमदावादना मगनलाल नरतमदास पतेले भारतना रुशियो, महर्शियो, संतो, पंडितो, भक्तो आ बदानी जीवन रेखा दोरियापतो एक भुरुहद संग्र माहजन मंडर प्रसिद्ध करू और यहमा पन मनिलालनी जीवन सामगरी प्रसिद् अडार्षो ने नेवियासिथी अडार्षो ने चन्नु दर्म्यानना अंतिम साथ आठ वर्षो मां मनिलाले कई प्रवुत्ती करी, कया सर्जनों कर्या, एनी सुची पन आ माजन मंडर मां मगनलाल नरतमदास पतेले प्रसिद्ध करी छे मित्रो ये पचीना क्रमे आपडे नर्षी राव भोड़ाना डिवेतियाए उग्निस्तों एकविस मां लखेला स्मरण मुकूर मां मनिलालनी जे विगतो अने मनिलालना जे स्मरणों लख्या छे तेने जुवा पड़े अने छेलले आठमा क्रमे मनिलालना मृत्य बाद अडार्षो ने अठाणुमा गुजरात ना अनेक सामाईकुमा जे आउसान नो धो अंजली लेखो निवापांजलियो प्रसिद्ध थाई हती एनी पन नो धुले भी गती ए सव मा गुजराती साप्ताईक नो दस दस अडार्षो अठाणुनो अंक अने ग्रान सुधा नो मार्च डिसेंबर अडार्षो नो अठाणुना अंकमा छपायाईली निवापांजलियो सव थी महत्त्व नीशे आपने उपर जोयू तेम मनिलाल नभोभाई ना जीवन उपर प्रकास पड़ता अवा अनेक नाना मुटा लखाणों प्रसिद्ध थाया होवा अच्छता हजी सुधी एतले के ओगनी सोने पंचोतेर एंसी सुधी आपने मनिलाल नू आत्मवृतांत सणंग मलतू न थे यह मले छे आपने सद्गत स्री धिरुभाई ठाकर ना संसोधन कारिय थी आ समय धिरुभाई ठाकर पेचरी नो महानी बंध तैयार करी रहा हता अने एमने आनन्द संक्र धुरु ना पुत्र प्रफेसर धुरुभाई धुरु नो संपर्क करी ने आ आत्मरुतांत पुरे पुरु वहांचवा माटे माग्यू धुरुभाई साथे अनेक प्रकार नी चर्चाव करी ने एमने सम्मत करया के आ आत्मरुतांत एना एश्वरुपे प्रकासित थवु जोई अने एना परिणाम रुपे सवु पहल्ली वकत छेक अडार्सों ने इत्यासी मा लखायवानी सरुवाद थएलि ए आत्मरुतांत अढार्सों ने अठ्ठाणूम जे मनिलाल आत्फणी दुनिया छोडिने जता रया हता एमनिलाल नू आत्मरुतांत आपने दिरुभई ठाकर ना प्रयवत नो थी दुरुभई दुरु नी सम्मत ही थी चेक सरस्रिते भेंचाये लूँछे एन्य विगतों आपने हवे पछी आगर जोईशो तेंक यू मित्रो मनिलाल नू आत्मर उतान अपने बे भाग मा जोईशक्ये पुर्वार्थ अने उत्तरार्थ अधार्षो सित्यासी मां यह मिने आज्यारे लखवानू सरू करियू त्यारे फुल्सकेप पानाना चौथि आ भाग मां पानानी एक साइडे एकसो ने छन्नू पाना मां तेमने आ आत्मर उतान्त उतार्यू छे पुर्वभाग मुंबई मां लखवानों सरू करियो हतो अने ए तारिक हती एक छो अडार्षो ने शित्यासी अने ए शणंग लखान यहमने चार मैना सुधी लख्यू अने ए नडियात खाते पुरु करियू फिबरुवारी मां आम तो लखवानी सरू आत थाई गय हती मुंबई थी अने मे जुन मां यहमने ए लखवानू काम पुरु करियू त्यारे यहमना जीवन अथ्यासी वरष् अने यहां थ्याविस वरष्णों सणंग एहवाल यहमने आ चार मैना मां लखे हो से त्यार पछी 1683 पछी यहमने आ आरंभिक एहवाल पुरु करियू त्यारे यहों नीड़े करियू हतो जे आपने मनिलालना सब्दों मां जोई है आज पछी हम्मेशा एक नोदनी आखी तेमा मुख्यवातो लखवामा आऊशे धर्मना नित्यक्रम देह कर्म नोकरी ने खांगी अभ्यास्तना नित्यक्रमनी वाद सर्व कोई कल्पी शके छे ने तेमा नोध्वा जेवूपन कहीं नथी ते ते नोध्वामा आऊशे नहीं पर जे तारिक जे कई साधरण वाहत करता विशेश्ट नवाई वालो के जानवाजयो बनाव हसे ते नोधी राखवा मा आवशे तो अडार्शो ने सित्यासी थी ओग्णिस्टो ने पंचानों सुधी यहमने आवी छुटक छुटक 26 नोधो थी आ आत्मरुतांत नो उत्तरार्द लख्यो शे आ 26 मा थी ओग करी छे आ प्रत्यक नोधो जारे लखवा बेठा हता त्यारे एकी बेठकेज लखाई होई तेम ए वाजवा पर्थी लागे छे आ आत्मरुतांत ना पुर्वभाग ना आलेखन मा यहमने पुतानी स्मूती ने सतत सतेज राखी हती अने एज रिते आ उत्तरभाग मा पन बन अने जीनी जीनी विगतों त्यमने आपणने आपिशें अजवविष जे छुटख छुटख नोधों हती massुतां जनाई छे त मनीलाले अगाऊ नेनाई करे हतों त्यारे आ आ छुटख चिंतन मनन औन ले खन भाबतें धर्मकारिय विशेपण मित्रो कुटूमभियो विरोधियो वगेरे विशेपण जादबात नी हकिकतो मढ़ए शे. अने साथो साथ पूताना जीवनने लगतो कुटूम ने लगतो ऑने जाहेर जीवननों अगत्यनों बनाव पन यह मने नोध्यो छे आँ 26 नोधो क्यारेक एकाद दिवस ने अंतरे क्यारेक एकाद महिना ने अंतरे क्यारेक एकाद वर्ष्ण ने अंतरे अनने एक वखत्तों तेर महिना औने नौ दिवस जेतला लाबा समय पछी यह मने नोत करी होई यह पन बनियुँँछे आ नोधो पन मनिलालनी おटार्षो ने पंचानु सुधीदि आपन ने मले छे 2-21 ने लिवस नोधो नोены जे क्रम्षे ते पन जान से यह पनवाई छेली तारिक 22 ओगस्ट अडार्शोने पंच्यासी छे तो 26 जानिवारी अडार्शोने सित्यो तेर्थी 22 ओगस्ट अडार्शोने पंचानू दरिम्याननी आ 26 नो दोमा मनिलाले पोताना जीवननी अनेक विगतो टुकडे टुकडे लखी छे पने जोता जणाई छे के जिवनना अंतिम्तरन वर्शोने नोदो अपने मऩी नथी आम तो आशक्य नथी धिरुबैइ ठाकर पन मित्रों लखे छे के आँ अंतिम्मतरन वर्श्ट नी नोधो थाई हरसे पन कोई कारण इए आपने प्रहप्त थाई शकी नथी मनिलाले पोतानु आ आत्मों रुतांत लखी ने आनद सकर भई ने स्वाँप्यों पछी ये प्रसीद करावाना हेतु सरज आप्यों हसे यहूपन आपणने एमनीज एक नोधमा थी मड़े छे ये जीव से त्या सुधी कोई ना हाथ माई जशे नहीं एवी यहांने खात्री होवा थी यहांने पोताना कोई दोशों ने छुपावया नती एक नोधमा त्यों लखे शे आव्रुतांत आ मरण कोईने हाँद जनार नती इतले लोकों मने वखोड शे एवी धास्ति थी कोई पन दोस्त चुपावानू मने कारण थी। पोता ना गुण विशे काई ना बोलता कितिक हकीकत मात्रज आपी। पन दोस्त विशे तो यथार्थ वानन आपी जे होई ते जरापन संकोच विना जाहेर करवू। पन आ संकोच विना जाहेर करवानी वाद यह मने पोते पन इच्छी हती। ते ओ लखे छे। कि आ आत्म कथा पाशन नों उद्देश सो हतो। कोई मानस भाग्येज महरा जेकली इश्रा निंदा अने गेर समझूती थी थाई आवेली अप्रितिने पात्र थायो हशे। कया न्याई मानस ने आवे समय पोतानी खरीवाद जाहेर करवानू मन न थाई। हुँ हवे पची थता निश्पक्ष पात सज्जनों आगल मारी फरियाद करी सकिस्ट एम मने वारमवार थतो। मैं आज सुधी जे कही लख्यू छे तथा जे करीू छे तेनी छाप गुजरात मा मने जे अउसे पड़ेली लागे छे ते विचारता जरूर आ कागलों नो पन कोई कि शोधक खप कर्षे वी आसा मारा रदईने उत्ते जना आपे छे। मनिलाले आ लख्वा पाछन नो उद्देश आत्म निरिक्षन नो जनाव्यों छे। मानस पूर्ण होतू न थी। दिम्य धिन में तेना मां रहेल अंकूर खिलते ते पूर्ण बने छे। तेना मां पन विचारवंत मानसो आत्म निरिक्षन अत्वा पोताना अंतरनी सुक्स्म तपास राखवा थी। गणेयों से जल्दी आत्म कल्यान साध्वाने योग्य थाई छे। आचु दिनू वृतान्त लख्या थी मने पन आलाब मर्शे। ने दिन प्रति दिन में कया त्याज्याउश छोड़ी ग्राव्याउश मां वृद्धी करी। ये मने पोताने संतोस कारक रिटे जाना से। आत्मरू तांत मा मनिलाले पोतानी नहीतिक मर्यादाओनू नग्न वर्णन करी। आनुभो लख्वामा ये मने सहचे संकोच राख्यों नथी। इवा प्रसंगो इवा बनाओ छे कि वांचिनारने प्रथम नजरे ये चोकाओ नारा लागे। परिंतु सहेज स्वस्त थाईने ततस्टता पुर्वक त्यमनी परिश्थितिनू आकलन करिये त्यारे मित्रों आपड़ने जणाए। कि किवा संजगो मा आमानास जजुम्यों छे। आत्मरूतां आथीज मनिलाल नी अने मनिलालना समय नी मनिलालनी संस्क्रोती नी एक आखी विचार्शन नी एक आखु चित्र दर्शन आपड़ने आपेशे। एमनू वेदांत ज्ञान एमना प्राण विनी महिना प्रयोगो एना मूर एना प्रिरक बढ़ो एनी विकास कोठियो एना ततकालिन परीणामो एने पोशक अने भगातक बढ़ो वगेरेनो खुद तेमनाज मुखे कहवायलू आ वृतांत आ कारणे मात्र मनिलालनोद नहीं परन्तु ते समयना समाज जीवननो महत्वनो चितार शे। अही मनिलाले मात्र प्रयम प्रसंगो नुझ वर्ण नथी करिऊ। अगर तेम आतो एनी एक वदूपर्ती गवायली बाजू छे। एमना अपायला तेमना कुटूम विजनो मित्रो मुरभ्यो सिक्षको वगेरेनो परिचेई पर्थी मनिलालना समग्र व्यक्तित्वनो ख्याल आपणने मले छे। तो सामे छे। मनिलाले वारंवार उभिथती पोतानी काम रुत्ती ने निर्भिक पने आलेखी छे। इवाद पने यां मले छे। कितले एक ठिकाने आवा आनेतिक स्खलनोंने यह मने जहन्त रुपे घटाववानी आत्मवंचिना पन करी छे। कितलाक प्रसंगों मा तो ते एक प्राकृत कक्षाय उत्री ने और उची कर विधानों पन करे छे। त्रियोश साथेना संबंधोंनी वाद करता अमुक वाक्यों इवापन लखाया छे। कि कोई सज्जन नी पर एचरी न शके। वड़ियमनों स्वभावपन अमुक अहुंसे राग द्वेश वालों हवा थे। कितलाक प्रसंगों मा ते वो हकीकत ने विक्रूत बनावता होई यहम पन तर्कबद्ध रिते जनाई आवे शे। ते वो स्वभावे अत्यंत सम्वेदिन सिल हवा थी। आँ यहमनों गुस्व यहमना सब्दों मा आपणने जनाई आवे शे। आवा समय यहमने आपेला अभीप्रायों तर्क संगत होता न थी। यहमन नर्यो पुर्वग्रह दिखाई शे। अने इतले आवी नोधों मा आपणने विरोधा भास के वी संगती पन तरत जनाई मातापिता विशे, त्रिभुवंदास घजर विशे, साकरचंद भाई विशे, चतूर भाई, मोहनलाल, बाडासंकर कंथारिया, मनि भै जस्बै विशे, यहमने जे विचारों हिया मुक्या शे। यहमनों आवू पुर्वग्रह वालू, वी संगत अभीगम वालू वलन मनि लाल प्रक्रूतियेज प्रेम भुख्या हाता। यहमना अंतरात्माने सुद्ध ग्नान रुपी साक्सातकारणी जंखना बले हती, प्रेमनू सरीर तो थोड़ वास्नानेज संतोस्वा अधरू बनतू हतु। यहमना गद्यपद्य सर्जनों मा तो आध्यात्मिक प्रेमनी अभिलासा जनावेशे, प्रण वास्तविक जीवन मा यहमने अनेक वार सरीर सुखनी लालच मा खुपी गया होई, एवी वातो पन लखीशे। अने आमरियादा पाशन बाल लगन, निस्फळ लगन जीवन, शेरी अने साडानू कलूशित वातावरन, कू सौबत, नादूरस्ति, उत्तेजित काम रूत्ति, अभा कितलाई परिबळोय भाग बजवियो छे। पन ए समय आवा एमना जीवन ना प्रसंगो मा थी, आपने ए समय सिक्षन नू महत्व केटलू हतू। अपने त्या ज्नाती बंद्रनों किवा जड़ हता। बाल उचेर मा सेरी अने साडावनों केवो भाग हतो। बाल लगन थी अने कजोडा थी युवन ना अर्मानों केविल ते कचडाई जता हता। नैटिक दारित्र केटलू हतू। आर्थिक व्यवारोनू महत्व केटलू हतू chickens सामान्यलोकोनी महत्व कांक्षा केटली सिमित हती। अवी अनेक सामाजिक शांस्कुू।िक्विगतो अपड़ने या मढेह arrange ऐ। आ अर्थमा मनिलालनु आत्म रुतांत एक समाज सास्त्रिय औने मानस सास्त्रिय अभ्यास माटे नी मोटी मोडी से, मनिलालमा अरग हिम्मत, सत्य निष्ठा औने उडी गिनान साध्ना सर्वो परी हती, यमनु व्यक्तित्व लोह चुंबक जेऊ हतु, यमना आत्म रुतांत अनेक प्रसंगों उपर थी, आपने जानी शकी, केट-केटला लोको खासकरी ने स्त्रियो यमना तरफ आकर शाती हती, यमनु अने यमनी पत्नी नु शिथील चारित्र छे इवी वातो जग जाहेर थाई होवा छता, पोते एक सरम जनक गुप्त रोग नो भोग बन्या होव यमने गता हता, बयंकर सारिरिक, बयंकर सामाजिक, बयंकर आर्थिक आगातो आव्या होवा छता यमनी बुद्धि ना बढमा कदी फेर पड़ेयो नथी, येनो वेग पन हळोबो थयो नथी, यमने कले ला संकल्पों मां यमने कदी आलस करी नथी, कि यमां ओट पन आवी नथी कि ये संकल्पो थी एक अधी ढड़्या पन नथी अने आउँ संकल्प बढ़ज त्यमनी पासे आटला चारीस वर्ष ना तुंका आविश्य गाळा मां पराण वेनी मैंनो अने सिद्धान्त सार्ण कितला कितला नवा विचारों नो आपनी समक्ष प्रयोक करावे से जो ये आउँ ना पी सक्या होत अने अनेक मर्याद आउँ एमना मां छे जाहिर थाई होत तो ये आपना धर्म गुरु तरीके पन ये वक्षते श्विकराया ना होत मनिलालनो कवीता ओपर नो प्रभाव येमना सामाई को चलावानो अनुभो येमनी बदलाती जती धर्मतत्व विचार्णा येमना अभेद करी अभेद मिमाव सा आ बाबतों पन आ आत्मनुटांत माथीज प्रकास मा आवी शे कित कितला ये वक्षतना साहीतिक विवादो कित कितला साहीतिक प्रभाव विशे नी विगयतो पन मढ़ेशे आ द्रश्टी ये पन तेनों घणों मोतु मात्व शे ना नालालनी पंक्ती इत जाने मनिलाल जीवया होई कि अरे रे जहलवातो जाओं छूं संदर्यने पन जिल शरीर इवात आत्मरूतांत ना सार रूपी आपणने मले शे आत्मरूतांत नबली क्षणे लपसी पढ़नारा मानासो ने दिवादानी बतावे तिहूं शे आत्मरूतांत नी जे मनिलालनी नबलाईयो आत्मरूतांत माथी आपणने मले शे एना करता एनी उंचाई एनी गिन जादा क्या ही भुशाई जाई से एक वखत आपने जो आत्मवुतांत ततश्चता पुर्वक वांचिये इन्हों आकलन करिये तो आ प्रकांड पंडित जीवन सामे क्यों जजुमियों अन्ने तुका जीवन मापन केटलू मोटू काम करी गयो इन्हों ख्याल आया विना आपन नीर है मित्रो, thank you, thank you very much.